अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ salam की अहमियत क्या है, salam क्यों करना चाहिए, salam krne vale को कितनी नेकियां मिलती हैं, salam लेने वाले को कितनी नेकियां मिलती हैं और salam के सही अल्फाज और गलत अल्फाज कौन से हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी तरफ से पहले salam ki pehel करो, क्योंकि salam krne वालों को तीस नेकियां मिलती हैं और salam लेने वाले को दस नेकियां मिलती हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि salam हमें क्यों करना चाहिए। Salam हमें क्यों करना चाहिए? सलामती के लिए, हिफाजत और बरकत की दुआ के लिए, दुआ देने के लिए और दुआ लेने के लिए हमें salam करना चाहिए। अब देखते हैं salam krne vale को कितनी नेकियां मिलती हैं। तो जैसे मैंने बताया salam krne vale को तीस नेकियां मिलती हैं। तो वो तीस नेकियां तीन अल्फाज में डिवाइड होती हैं, जैसे अस्सलामु अलैकुम इसकी दस नेकियां हैं, व रहमतुल्लाहि इसकी दस नेकियां हैं, व बरकातुहू इसकी भी दस नेकियां हैं। इन तीनों को प्लस करके होती हैं तीस नेकियां। अगर हम बस अस्सलामु अलैकुम करते हैं तो हमें दस नेकियां मिलती हैं। अगर हम pura salam करते हैं अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू तो हमें तीस नेकियां मिलती हैं और salam लेने वाले को दस नेकियां मिलती हैं। तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि हमें salam को बिल्कुल सही अल्फाज में बोलना है, क्योंकि salam के अगर अल्फाज में थोड़ी सी भी गलती होती है तो उसका पूरा जो तर्जुमा जो होता है वो पूरा गलत हो जाता है। तो salam का सही जो तरीका है वो क्या है, salam के सही अल्फाज कौन से हैं? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, इसका तर्जुमा है तुम पर सलामती हो और अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें हो। और salam ka jawab व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, तुम पर भी सलामती हो और अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें हो। अगर हम salam गलत करते हैं, जैसे कि कहते हैं salam अलैकुम, अस्सलाम अलैकुम, अस्सलाम अलैकुम, अस्सलाम वालेकुम, अगर हम थोड़ा सा भी एक वर्ड की भी, एक अल्फाज की भी अगर हम गलती कर देते हैं तो उसका मतलब इतना, उसका जो तर्जुमा है वो इतना गलत हो जाता है, क्योंकि अस्सलाम वालेकुम का मतलब होता है तुम पर सलामती हो और सामू अलैकुम का मतलब होता है तुमको मौत आए। यानी कि अगर हम किसी को salam करते हैं और थोड़ा सा भी अगर हम जल्दी में या शॉर्ट में बोलने के चक्कर में अगर थोड़ा सा भी हम गलत अल्फाज बोल देते हैं तो उसका पूरा तर्जुमा गलत हो जाता है। तो हमें ये देखना है कि हमें सही salam करना है और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि pura salam करें।